आदर्निय निर्नायक मंडल और मेरे देश के बावी करंदार मेरी युवा सत्यों मैं सरवदा बल्दा सरकारी प्राइमली स्कूल कोट संदोखराई की अध्यापिका हूँ मानेवर मैं सोच रही थी कि अकसर अकबारों किताबों और रसालों में हम गुरुजी के बारे में बहुत कुछ पढ़ चुके हैं तो आज मैं कौन सी नई बात को हूँ सबसे पहली बात तो ये है कि शिरी गुरु तेग बहादुर जी को याद क्यों किया चाता है क्या सिर्फ इस लिए कि वे सिखों के नौमे गुरु थे अगर बात इतनी सी है मानेवर तो फिर उन्हें हिंद की चादर क्यों कहा जाता है चादर जिसे ठंड में खुद को बचाने के लिए हम उसे ओड लेती है और वो हमें अब अपनी शत्रशाया में लेती है वैसे ही पूरे हिंदू समाज को बचाने के लिए शिर्फ गुरु ते बहादुर जी ने भी अपनी शत्रशाया में ले लिया था मानेवर आज परोस में किसी के गर में कोई गुंडा उसे मारने के लिए चला आता है तो हम अंदर दुबग जाते हैं बीच और राहे में किसी का कतल कर दिया जाता है तो हम वहाँ से किसक जाते हैं बरे बाजार में किसी की इज़त लूप ली जाती है तो हम सिरफ अपनी बहु बेटियों के बारे में सोचते हैं क्यों मानेवर क्योंकि हमारी सोच का दायरा मेरा गर मेरे बच्चों तक ही सिमट कर रह चुका है हम बूल चुके हैं गुरुजी के बलिदान को जिन्होंने पडोसी राज्य कश्मीर से आई कश्मीरी पंडितों की रक्षा के लिए अपना सीस कुर्वान कर दिया था मानेवर आज बच्चों से पूछा जाए बेटा बड़े होकर क्या बनोंगे तो वो कहेंगे मैं खिलाडी बनूंगा मैं इंजीनियर बनूंगा मैं डॉक्टर बनूंगा कोई कहेगा मैं अम्बानी बनूँगा, खूब पैसा कमाँगा, कोई नहीं कहता देश की रक्षा गरूँगा, बे सहारों का सहारा बनूँगा, पर वो नो वर्ष का पालक, गौबिंदराइबी, शिरी गुरु तेक बहादुर जी का ही सबुतर था, जिसने बलिदान के लिए अपने पिता को प्रेरिक करते हुए का था, कि पिता जी बलिदान के लिए आप से अच्छा कौन है, अगर हमें गुरु जी के महांता को देखना ही है, तो हमें पढ़ना चाहिए मक्खन सिंग लुबाना की कहानी को, जिसने बौरे के अंदर बैठे गुरु को पहचान लिय और नाचते हुए का था, गुरु लादोरे, गुरु लादोरे, मानवर, हम अपसर पढ़ते हैं, सुनते हैं, कि हमें गुरु जी के बताए मायद पर चलना चाहिए, मैं आप सबसे पूछना चाहती हूँ, कि क्या, साल में सिर्फ दो बार, उनके जनम दिवस और उनके शही बताए मायद पर चलना शुरू कर देंगे, नहीं मानवर, बिलकुल नहीं कदा पर नहीं कदाचित नहीं, क्योंकि तब सिर्फ एक मुगल थे, पर अब हमारे चारों तरफ मुगल है, हमारे अंदर की ईच्छा मुगल है, बढ़ता हुआ तंकवाद मुगल है, ब्रश्टा चार मुगल है, बुरंगहत्या मुगल है, नशा खोरी मुगल है, ताना शाही मुगल है, बाहिचारे खाकात्मा मुगल है, और सबसे बढ़कर कुछ राजनेताओं के कुरूर पंजे मुगल है पर श्री गुरु देख बहादुर जी कोई नहीं आज जरूरत है जरूरत है गुरु जी के बताय मार्क पर चलने की उनकी शिक्षाओं को अपने जीवन में उतारने की और अपने बारत को तरक्षी की और ने जाने की अगर हम यूँ ही गुरु जी की बताय मार्क पर नहीं चले और उनकी शिक्षाओं को बुलाते रहे तो मैं दावे से कहती हूँ कि विश्व के मान जित्तर पर बारत का नक्षा डूंडने पर भी नहीं मिल पाएगा जरूरत है समझने की अरे ना समझोगे तो मिट जाओगे हिंदुस्तावालो तुम्हारी दास्ता तक ना होगी दास्तानों में अगर मिले भी तो खाली गर मिलेंगे या जिन्दा लाशे मिलेंगी मकानों में अंत में यही कहूंगी कि जबसे पड़ा इतिहास गुरु का कि शिश्यों के संग सीष दिया है मरना तो तै है बायो मैंने जीना सीख लिया है मैंने जीना सीख लिया है धन्यवाद